Hello everyone, welcome back to my channel. Good morning, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज दिन है मंडे और अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े नौ और मेरा आधा से ज़्यादा काम हो चुका है। तीन दिन की छुट्टी के बाद में आज बच्चों के स्कूल थे तो अयन सुबह स्कूल चला गया और मैं वही टाइम पे ही उठी थी अपने, मतलब साढ़े पाँच पौने छः के करीब मैं उठती हूँ। और उसके बाद मैं उसका सबसे पहले लंच टिफ़िन वगैरह तैयार करके उसे तैयार करके स्कूल भेजा। और सुबह में काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रखी थी, कोहरा बहुत ज़्यादा था, लेकिन हाँ बस यहाँ पे यही है कि धूप अगर आ रही है ना तो ठंड का इतना एहसास नहीं होता है। सुबह शाम की जो ठंड है वही है, लेकिन हाँ उसके बाद अच्छा लगता है और थोड़ी सी ना एनर्जी भी आ जाती है अगर धूप निकलती है तो। नहीं तो क्या है, धूप नहीं निकले, बादल वादल रहे और कोहरा रहे ना तो काम करने का भी बिल्कुल मन नहीं करता है सर्दियों में और ना ही उठने का। और अभी अयन की टाइमिंग सेम ही है, कोई चेंजेस नहीं है उसमें, क्योंकि यहाँ पे ठंड ज़्यादा नहीं होती है, इस वजह से बच्चों की टाइमिंग को सेम ही रखा गया है। जहाँ कहीं ज़्यादा ठंड हो रही है वहाँ पे टाइमिंग बढ़ा दी गई है, तो उन पेरेंट्स के लिए अच्छा है, मम्मी पापा के लिए कि थोड़ा लेट उठ जाएं और बच्चों को भी थोड़ा आराम रहे। नहीं तो वही टाइम पे अगर स्कूल जाएं तो हालत ख़राब हो जाती है बच्चों की ठंड में। और कितने दिन, अभी पंद्रह बीस दिन लगभग जो है विंटर के वेकेशंस भी हुए थे बच्चों के, जहाँ ज़्यादा ठंड हो रही है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं था। यहाँ तो इतनी ठंड है नहीं कि वेकेशंस होंगे, बस जो क्रिसमस पे छुट्टी थी बस वही थी, और उसके बाद जो है कंटिन्यू क्लासेस चल रही है अयन की। और अभी मकर संक्रांति की छुट्टी थी तीन दिन की, मतलब फ्राइडे, सैटरडे और संडे। और आज मंडे का दिन है तो आज अयन स्कूल चला गया सुबह और मैं लग गई हूँ अपने घर के काम में।
तो यहाँ पे मैंने दोनों रूम में झाड़ू लगा दी है। अयन वाली बालकनी को भी आज मैंने झाड़ू ही लगाया है सिर्फ, अभी धोया नहीं है क्योंकि क्या है कि दो तीन दिन के गैप में मैं धोती हूँ और आज मुझे नहीं धोना है, मैं वेडनेसडे को धोऊंगी। तो मैंने सिर्फ अभी झाड़ू लगाई है और पोछा लगा दूँगी ऐसे ही मॉप से। तो बस यहाँ पे अब मैं आ गई हूँ किचन में। अब बारी है किचन की, तो अच्छी से किचन में भी झाड़ू लगाऊंगी और मैं कोने कोने में अच्छी से झाड़ू लगाती हूँ क्योंकि क्या होता है फ्रिज के नीचे या नीचे ज़मीन पे कोई चीज़ रखी हुई है तो भी उसके पीछे ना धूल मिट्टी जाती है। तो मैं एक एक चीज़ हटा करके अच्छी से झाड़ू लगाती हूँ और उसके बाद पोछा लगा देती हूँ। और घर में सारे झाड़ू लगाने के बाद अब बारी आती है इस वाले बालकनी की। तो बालकनी में ना झाड़ू लगा रही हूँ मैं, लेकिन मैंने चेंज कर ली है झाड़ू। ये प्लास्टिक वाली झाड़ू है क्योंकि क्या होता है यहाँ पे सुबह में जो है जल वल सींचते हैं या फिर गमलों में पानी देते हैं तो बीच बीच में पानी रह जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है ना झाड़ू गीली हो जाती है। तो ये वाली झाड़ू ना ये प्लास्टिक की है और यहाँ पे ना लगाने के लिए सही है, लेकिन अंदर ना मैं इससे नहीं लगाती हूँ। अगर ये गीली हो भी जाती है तो सूख जाती है आसानी से। और धूप भी अच्छी आ रही है, अभी तो स्टार्ट हुई है धूप आना, क्योंकि क्या है सूरज जो है ना धीरे धीरे जैसे ऊपर आता है तब यहाँ धूप आती है, क्योंकि सामने वाले टावर से ना पूरी धूप छुप जाती है। पहले उनको धूप मिलती है, उसके बाद हमारे तक पहुँचती है। तो बस यहाँ पे मैंने सारा कूड़ा जो है इकट्ठा कर लिया और
ये देखो गाइस कितना अच्छा धनिया निकला है इसमें। और आप यकीन नहीं मानेंगे मम्मी ने किस चीज़ में ये लगा दिया, मैं आपको बताऊंगी अभी। और देखने में ना बहुत खूबसूरत लग रहा है एकदम, और काफ़ी बड़ा भी हो गया है, लेकिन अभी तक एक बार भी ना इसे तोड़ा नहीं है। और ये देखिए इसकी पत्तियां कितनी खूबसूरत लग रही है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है इसमें से। और ये ना मम्मी शायद ये कुकीज़ का डब्बा था, और आप देख सकते हैं नीचे से इसकी जो जड़ें हैं ना वो भी अंदर की तरफ दिखाई दे रही है, काफ़ी ज़्यादा फैला है ये, तभी इतना अच्छा ग्रो किया है। ये कुकीज़ में आया था तो मम्मी ने इसी में ही लगा दिया था मिट्टी भर के, और इसमें भी लगाई थी, लेकिन दो तीन दिन ना ये बाहर की तरफ मतलब कि यहाँ पे ही ओस में रख दिए थे ना, इस वजह से शायद इसकी सारी पत्तियाँ ना मुरझा गई ठंड की वजह से। लेकिन इसे हमें हम लोगों ने फिर तुरंत अंदर कर लिया था, तो ये वाला एकदम सही चल रहा है फ़िलहाल। तो इसे तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि घर में धनिया बहुत अच्छा आ रहा है अभी मार्केट से भी। तो एक आधी पत्तियां अगर किसी टाइम में तोड़ने का मन करेगा तो तोड़ेंगे, मतलब खूबसूरत लग रहा है ना देखने में, तो तोड़ने का भी मन नहीं कर रहा है।
तो आज मौसम को देखते हुए मैंने मेरे और अयन के दोनों के शूज़ धो लिए हैं, क्योंकि क्या है ना कि धूप बहुत अच्छी निकली थी ना, तो मुझे लालच आ गया कि चलो सबसे पहले ना शूज़ धो लेते हैं। और अभी तक में ना सूख भी गए हैं काफ़ी अच्छे। और उसके बाद में फिर जितने भी कपड़े थे बाहर हॉल में रखे हुए गद्दे पे, वो सारे मैंने समेटे। और अब एक एक करके सबके कपड़े जो है वो मैं अलग कर दे रही हूँ, अयन के अलग, मेरे अलग और अयन के पापा के अलग।
और सबके जो है कपड़े लगा दूँगी कबर्ड में। क्या होता है ना कि घर में अगर कपड़े इधर उधर फैले हुए हो तो घर वैसे भी मैसी लगने लग जाता है और सारा घर जब साफ़ कर दिया तो लगे हाथ मैंने ये भी कर ही दिया। क्योंकि क्या है कि बाद में फिर जो है खाने में लग जाऊंगी और काम में तो फिर टाइम मुझे बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और अभी मुझे सब्ज़ी भी कट करनी है तो आज ना दोपहर के खाने में लाल साग बनाने वाली हूँ। आप में से किसे किसे लाल साग पसंद है बताइएगा। मुझे, मेरी मम्मी को और इनको, हम तीनों को तो बहुत पसंद है। अयन जो है बच्चा है तो वो नाक मुंह सिकोड़ता है, तो इसके लिए मैंने उसके लिए आलू गोभी मटर की एक सब्ज़ी अलग से बना दी है। हम लोग ये वाली खा लेंगे, बहुत टेस्टी लगती है अगर आप इसे चावल के साथ खाओगे तो। तो बस यहाँ पे सब्ज़ी मेरी बन चुकी है और यहाँ पे अभी मैं निकाल रही हूँ इसे कढ़ाई में से।
दिन ही पैसे लेता रहता फिर भी बोलता है हफ्ते का।
अरे मैं रोज अब नहीं लूँगा अब नहीं लूँगा ना।
कैसे? कल परसों ही तेरे को बीस रुपए दी, लेस दिलाई।
कब? कल परसों की थोड़ी बात है।
हाँ और क्या, कल परसों ही तो आइसक्रीम भी खाया तू लेके।
ना कल परसों की बात नहीं है। अरे वो तो मैं बाद में खाऊँ पापा के पैसे था।
पापा का पैसा मतलब पापा का पैसा और मेरा पैसा अलग अलग है।
पापा का हाँ दोनों का अलग हिसाब है। पापा से बीस रुपए लूँगा आपसे बीस रुपए लूँगा स्प्राइट की बोतल लाऊँगा चालीस की।
हम्म। तू चने भीजने देना आयन, क्यों मेरे ढक्कन को वापस से गीला कर दिया सूखे सुखाए को? रख दे, धूप आ रही है अभी थोड़ी सी।
तो गाइज़ ये क्लिप है संडे की, हम लोग जा रहे हैं मॉल, कुछ सामान लेना था मुझे, तो बस मैं और अयन के पापा जा रहे हैं। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रास्ते में हमें मिला मंदिर, हम गए मंदिर और उसके बाद पहुंच गए मॉल और यहाँ पे हमने की थोड़ी बहुत शॉपिंग। तो इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, आपसे मिलते हैं अगले व्लॉग में।